Hello everyone, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम बात करेंगे कि CUET जो 2023 का एग्ज़ाम होने वाला है mathematics के लिए आखिर उसका syllabus क्या हो सकता है, मतलब कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ना चाहिए ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि अगर आप CUET के through D U, B H U, J N U, S C U या जामिया में या जे एन यू कहीं पर भी एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको क्या करना होगा, इस syllabus को पढ़ना होगा। तो आज के वीडियो में हम CUET के syllabus को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो सबसे पहले syllabus की बात करूँ तो पार्ट ए, आपका syllabus दो पार्ट में डिवाइड किया गया। पार्ट ए में तो पार्ट ए में इंग्लिश पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस होगा, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड होगा और एनालिटिकल स्किल्स होगा। पार्ट ए 25 मार्क्स के लिए पूछा जाता है, ठीक है। और अब आगे बढ़ते हैं पार्ट बी। पार्ट बी आपका mathematics से हो जा होगा जो कि 75 मार्क्स के लिए पूछा जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं syllabus में। सबसे पहला नंबर आता है अलजेब्रा। अलजेब्रा में बात करते हैं सबसे पहले अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा। तो अब्स्ट्रैक्ट से क्या क्या पूछा जाएगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ग्रुप पूछा जाएगा, सब ग्रुप है, अबेलियन ग्रुप है, नॉन अबेलियन ग्रुप है, साइक्लिक ग्रुप है, परमुटेशन ग्रुप है। उसके बाद normal sub group, Lagrange's theorem for finite group पूछा जाएगा, ग्रुप होमोमॉर्फिज्म और क्वोशेंट ग्रुप भी पूछा जाएगा। ये तो बात हो गया ग्रुप का, ये तो ग्रुप का syllabus है। अब आगे हम बात करते हैं रिंग से क्या पूछा जाएगा। रिंग है, सब रिंग है, ideal, prime ideal, maximal ideal पूछा जाएगा। और फील्ड से एक तो फील्ड पूछा जाएगा, उसके साथ साथ आपसे क्वोशेंट फील्ड पूछा जाएगा। तो ये syllabus था एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का। अब आगे हम बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एक और अलजेब्रा जिसे आप लीनियर अलजेब्रा कहते हो। तो लीनियर अलजेब्रा से क्या क्या पूछा जाएगा, वेक्टर स्पेस पूछा जाएगा, लीनियरली डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वेक्टर्स पूछा जाएगा, basis, dimension, linear transformation, matrix representation of linear transformation भी पूछा जाएगा, with respect to ordered basis दिया जाएगा या स्टैंडर्ड बेसिस, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पूछे जाएंगी। यहीं पर आपसे पूछा जाएगा रेंज स्पेस क्या होता है, नल स्पेस, इनका डायमेंशन जिसे आप रैंक और नलिटी कहते हो या डायमेंशन ऑफ कर्नल टी कहते हो, रैंक नलिटी थ्योरम पूछा जाएगा, मैट्रिक्स का रैंक और इन्वर्स पूछा जाएगा, डिटर्मिनेंट पूछा जाएगा, system of linear equation, consistent condition पूछा जाएगा, मतलब सिस्टम के पास सॉल्यूशन है या नहीं, इसके बारे में डिटेल में यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर से क्वेश्चन पूछा जाएगा। कैले हैमिल्टन थ्योरम आएगा, symmetric matrix, skew symmetric, Hermitian, skew Hermitian, orthogonal और यूनिटरी मैट्रिक्स पूछे जाएंगे। मतलब इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि टाइप ऑफ मैट्रिसेस के बारे में भी आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा। ये था लीनियर अलजेब्रा का syllabus. I think linear algebra का syllabus आपको क्लियर है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब अगला नंबर आता है रियल एनालिसिस। तो रियल से आप देख सकते हो sequence and series of real number, convergent divergent sequence पूछा जाएगा, बाउंडेड मोनोटोन सीक्वेंस पूछा जाएगा, convergence criteria of sequence of real number, Cauchy sequence से पूछा जाएगा, एब्सोल्यूट एंड कंडीशनल कन्वर्जेंस पूछा जाएगा। और अलग अलग तरह के जो कन्वर्जेंस टेस्ट होते हैं, चाहे बात करें कंपैरिजन टेस्ट हो जाए, ratio test, root test, Leibniz test, ये सारी चीज़ें आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा। तो अल्टरनेटिंग सीरीज के लिए भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है।
अब अगला बात करते हैं फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल। तो वन वेरिएबल में नॉर्मली लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी पूछी जा सकती है। लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, अब इसमें ही इनके एप्लीकेशन जैसे कि रॉल्स थ्योरम है, कौची टेलर्स थ्योरम है, और यहीं पर आपको पॉइंट सेट टोपोलॉजी मतलब interior point, limit point, open set, close set, bounded set, connected, compact, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं Taylor and Maclaurin series, domain of convergence, term wise differentiation and integration of power series, मतलब पावर सीरीज से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये सारी चीज़ें आप लोगों को फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल में पढ़ना है। अब यहीं पर लगे हाथ हम बात कर लेते हैं फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल। तो यहाँ पर भी limit, continuity, partial derivative, differentiability के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैक्सिमा और मिनिमम से भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाने वाला है। और लैग्रेंजेस मल्टीप्लायर आपसे पूछे जाएंगे। साथ में होमोजेनियस फंक्शन क्या होता है इंक्लूडिंग ऑयलर थियरम, तो ऑयलर थियरम और होमोजेनियस फंक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल में पूछा जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला नंबर आता है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस भी आपके syllabus में है, तो कॉम्प्लेक्स आपको पूछा जाएगा, function of complex variable, differentiability, analytic है या नहीं है, Cauchy Riemann's equation, power series पूछा जाएगा, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइन इंटीग्रल, गॉर्साट थ्योरम पूछा जाएगा, कौचिस थ्योरम पूछा जा सकता है, कंसिक्वेंस ऑफ सिंपली कन-, कनेक्टिविटी इंडेक्स पूछा जाएगा, कौची इंटीग्रल फार्मूला पूछा जाएगा, Mora's theorem, Liouville's theorem, fundamental theorem of algebra और हार्मोनिक फंक्शन। ये तो syllabus था कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का। अब आगे अगर मैं बात करूँ इंटीग्रल कैलकुलस भी है syllabus में, यहाँ पर आपसे क्या पूछा जाएगा, integration as a inverse process of differentiation, definite integral, their properties, fundamental theorem of integral calculus, double और ट्रिपल इंटीग्रल पूछे जाएंगे, चेंज ऑफ ऑर्डर इंटीग्रेशन पूछा जाएगा, कैलकुलेटिंग सरफेस एरिया, वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट करना है by using double and integral या उसके एप्लीकेशंस पूछे जाएंगे, volume by using triple integral और उसके एप्लीकेशन आपसे पूछे जाएंगे इंटीग्रल कैलकुलस में। अगला सब्जेक्ट आता है डिफरेंशियल इक्वेशन। यहाँ पर ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन देख सकते हैं, इस टाइप का पूछा जाएगा। बर्नौलीज इक्वेशन होगा, exact differential equation, integrating factor होगा, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्ट्री से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में यहाँ पर separable solution, variable separable form, linear differential equation of second and higher order with constant coefficient पूछा जाएगा, method of variation of parameter और एक कौची ऑयलर इक्वेशन आपसे डिफरेंशियल इक्वेशन में पूछा जाने वाला है। तो यहाँ पर सिर्फ ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन पूछा जाएगा, पार्शियल नहीं है इसका पार्ट आपके syllabus का, ठीक है। अब यहाँ पर वेक्टर कैलकुलस भी है जो कि iit jam में नहीं पूछा जाता, जबकि स्वेट में पूछा जाएगा। ये क्या है, scalar and vector field, gradient, divergence, curl, Laplacian, scalar line integral, vector line integrals और scalar surface integral, vector surface integral, Green's theorem, Stokes theorem और गॉस थ्योरम और उनके एप्लीकेशंस आपसे पूछा जाएंगे वेक्टर कैलकुलस में, ठीक है।
अब अगला हम बात करते हैं एलपीपी से, लीनियर प्रोग्रामिंग से भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो किस टॉपिक से पूछे जाएंगे, वो टॉपिक इस तरह है, कॉन्वेक्स सेट है, एक्सट्रीम पॉइंट है, कॉन्वेक्सल है, हाइपरप्लेन, पॉलीहेड्रल सेट है, convex function, concave function, concept of basis, basis feasible solution, formulation of linear programming problem, LPP या ग्राफिकल मेथड आपसे पूछा जाएगा एलपीपी को सॉल्व करने का, और यहाँ पर एक सिंप्लेक्स मेथड से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये तो था आपका CUET 2023 के लिए syllabus. तो आप लोगों को क्या करना है, आपका syllabus देख लीजिए, इस syllabus के अकॉर्डिंग आप लोग प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप डीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, बीएचयू में, जेएनयू में, जामिया में लेना चाहते हो या एएमयू में लेना चाहते हो या किसी बड़े सेंट्रल यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो, तो अब आपको क्या करना होगा, इसी syllabus को फॉलो करना होगा। और इसके लिए सिर्फ एक एग्जाम है जो कि CUET, CUET exam के थ्रू आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। तो इस साल CUET का एग्जाम जो होगा जून में होगा, तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। ओके, सो आज के वीडियो में इतना ही। अगर कुछ भी डाउट रहता है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके भी पूछ सकते हो। तो thank you so much and happy learning.